नमस्कार, मैं हूँ विजे विद्रोही बिहार में अगले चरण के लिए 3 नवंबर को वोटिंग होनी है और पूरा चनाव तेजस्वी यादव बनाम नरेंदर मोदी नीतीश कुमार हो गया है हलानकि बीजे पी चहती है कि पूरा चनाव नरेंदर मोदी बनाम तेजस्वी यादव हो जाए ऐसा क्या हो पाएगा इसकी हम विवेशना करते हैं बिहार में दूसरे चरण का चनाव जरूरी क्यों है इतना महत्कून क्यों है इतना महत्पून इसलिए है क्योंकि 94 सीटे दाव पर है इन 94 सीटों में से जो ज्यादा सीटे जीतेगा वही बिहार की गत्दी पर बैठेगा यानि यही दूसरा चरण तै करेगा कि नितीश कुमार की वापसी होगी या तेजिस्वी यादव पर चम फैराएंगे कुल मिलाकर पिछली बार इन 94 सीटों में से 30 सीटे लालू प्रसाद यादव की पार्टी को मिली थी 29 सीटे नितीश को मिली थी तब दोनों मिलकर चुनाओ लड़ रहे थे कॉंग्रेस के हिस्से में 6 सीटे आई थी वो भी महागडबंदन का हिस्सा थी तो 94 में से 65 सीटे आगा जा सकता है पुजेपी के पक्ष में 13 सीटें ही आई थी लेकिन इस बार क्या हो गैए इस बार विहार में कुछ कुछ अनोखा हो रहा है अनोखा इसलिए हो रहा है कि बहुत समय बाद हम देख रहे हैं कि बिहार में स्थानिय मुद्दों पर चनाव हो रहा है मंदिर मस्जिद जैसे मुद्दे धारा 300 सथर जैसे मुद्दे साइड में चले गए विरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा नीतीश कुमार का कामकाज पर जन्मत संग्रहे एक तरह से हो रहा है और जब हम कहते हैं कि विरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है तो कहीं न कहीं जाती तूट रही है या यूं कहा जाए कि विरोजगार ही एक नई जाती है ना कोई हिंदू है ना मुसल्मान है ना भूमिहार है ना ब्रहामन है महादलित है महापिछडा है पुल मिलाकर महापिछडा विरोजगार है, महादलित विरोजगार है, मुसलिम विरोजगार है, ब्रहामन विरोजगार है, भूमिहार विरोजगार है, राजपूत विरोजगार है, OBC विरोजगार है बीजेपी समझ रहिए कि मामला पेजीदा हो गया है नितीश कुमार का तंबू उखड रहा है इसलिए बीजेपी ने अपने नेरेटिव में बतलाव किया है पहले चरण के चनाव में प्रधान मंत्री मोदी तेजिस्वी यादव का नाम तक नहीं लेते थे उनका कहना था कि क जंगल राज के युवराज के हाथ में सकता आ गई तो फिर उसी जंगल राज की वापसी होगी यानि एक तरह से तेजिस्वी यादव की प्रेजन्स को उनकी मौजूदगी को और कहीं न कहीं उसकी ताकत को भी बीजेपी पहचान रही है और नरेंद्र मोदी भी चाह रहे युवा है और विरोजगार है इनमें से बहुत बड़ी संख्या और ऐसे लोग नितीश कुमार से नाराज है इसलिए नितीश कुमार को बचाने के लिए एक तरह से नरेंद्र मोदी जंगल राज की लालु के जंगल राज की याद दिला रहे हैं इस बहाने वो बूजर्ग को अपने निशाने पर ले रहे हैं महिलाएं उनके निशाने पर हैं जो जंगल राज से बहुत ज्यादा सबसे ज्यादा प्रभावित हुई थी दूसरे चरण में जिन 94 सीटों पर चुनाव हो रहा है वहां बीजेपी 46 सीटों पर लड़ रही है तेजस्वी के खिलाब 27 सीट पर चुनाव लड़ रहा है उन में से 42 सीटों में चिराग पास्वान की पार्टी नें भी अपना दावा भूख रखा है चिराग पास्वान की निशाने पार्टीश कुमार के खिलाफ लड़ रही है इस 25 सीटे ऐसी है जहां नितीश का मुकावला लालू प्रसाद यादव की पार्टी से भी है यानि तेजिस्वी यादव से भी है और चिराग पासवान से भी है 12 सीटों पर कॉंग्रे से भी उसे लड़ना है और LJP से भी लड़ना है यानि कुल मिलाकर 37 सीटों पर त्रिकोडात्मक संगर्श हो रहा है बीजेपी जहां सीधे मुकाबले में है वहीं त्रिकोड के गनित के फेर में नितीश कुमार थस गए है ऐसे में ये चरण ये भी तै करेगा कि चिराग भुझ जाएगा या चिराग नितीश कुमार के तीर को जला डालेगा इसलिए भी ये चुनाव और ज्यादा महतून हो गया है वैसे अगर नितीश कुमार की बात करें तो कहीं न कहीं वो अपना आपाक होते जा रहे हैं वो जज़्ढ़ की राजनीती करते रहे हैं ज़्ढ़ से वो आम तोर पर विवादों में उलचते नहीं हैं वैसा इस बार होड नहीं रहा है एक चुनावी रैली में उन्होंने अपने बाप से पूछो जैसी बात की, एक चुनावी रैली में कह दिया की नौनो बच्चों के बाप हैं, बेटियों के बाद बेटा पैदा हुआ, बेटियों पर यकीन नहीं था, यानि कुल मिलाकर लालू यादव पर भी निशाना, प्रधानमंत्री मोदी पर दोरी जिम्मेदारी आ जाती है, प्रधानमंत्री मोदी को बीजेपी को भी जिताना है, गटबंधन को भी जिताना है, और साथ साथ नितीश कुमार को बचाना भी है, नितीश कुमार के खिलाब बहुत सारे लोग है, नितीश कुमार के खिलाब हैं निठीज कुमार के खिलाब उपेंदर कुछवा है जिन एक जैसा है निधीज कुमार के खिलाब 15 साल का उन GPS का फैक्टर है यह तो शत्वा इस वावन सिंग सरकार के खिए भिस ए टेखा था मदेभरादेश में शिवरासी चौहान के खिलाब प्रवासी मजदूर विहार लॉट कर वापस आए दूसरे राज्यों से उनकी नराजगी है तो इतने सारे लोगों के खिलाब निपीश लड़ रहे हैं उधर बीजेपी के साथ ऐसी स्थिति नहीं है नरेंद्र मूदी की छवी अभी भी परकरार है बीजेपी पर एंटी इंकमबंसी की भी कोई छाया नहीं है और फुल मिलाकर बीजेपी थोड़ी आसान रहा पर दिखती है लेकिन बड़ा सवाल उड़ता है कि डबल इंजन के जरीए डबल विकास का दावा करने वाले ये लो कैसे डबल सीटें जीत पाएंगे उधर तेजस्वी यादव के खेमे की बात करें तो वहां भी सब कुछ ठीक नहीं ऐसा नहीं है कि वह चुनाव एक तरफा जीत रहे हैं या चुनाव जीतने की स्थिति में आ गए हैं कुल मिलाकर वहां भी मुश्किल मुश्किले उनके सा सामने हैं जंगल राज वाली बात कहीं जो नरेटिव चेंज किया प्रधान मंतरी ने अगर वो हिट कर गया तो इससे तेजस्वी यादव को अच्छा कासा नुकसान पहुंच सकता है बाबु साब लोग जैसा उन्होंने एक बयान एक जुनावी रैली में दे दिया था जि बेंदर कुष्वा इस वजह से उनकी पार्टी छोड़कर चले गए मैं ही मुंख्य मंतरी इुम्पत का दाव씨 दार हुं मैं ही मुंके मंद्री पतका उमीदवार हूं ये जो उनका भावяла हट धर्वता वाला वह भी कहींघाल उनकी सहयोगी कर्ण को भी करस महीं आया है ले दूसरे चरण की वोटिंग जब होगी उसके बाद मैं फिर आऊंगा आपके साथ और विवेशना करेंगे कि वोटिंग परसंटेज क्या रहा और इस वोटिंग परसंटेज के और वोटिंग किस तरह से हुई उसके असल में माइने क्या है शुक्रियां ABP News आपको रखे आगे